हलो गाईज विलकम बैक टूनधर वीडियो गाईज मैंने एक वीडियो बनाय था कि गूगल पे आप आप आट अफ इंडिया कैसे चला सकते हैं तो उसमें बहुत लोगों का कमेंट है कि नहीं चल रहा है मैसेज वेरिफाइ नहीं हो रहा है मतलब सीम कार्ड वेरिफिकेशन फेल हो रहा है तो देखिए मैं यहाँ पे अभी आट अफ इंडिया हो मतलब सौदिय अरब में हो आपको प्रूफ के लिए मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ जेन केस से एर टेल लिखा हुआ है स्टीसी लिखा हुआ है देखिए एर टेल का सीम मेरे पास है और इसी मोबाइल में लगा हुआ है और इसी मोबाइल में हम सारा चीज यहाँ पे लाइप करके दिखाने वाले हैं तो वीडियो के लास्त तक बने रहें एक-एक स्टेप देखिए इंपोर्टेंट है एक चीज और यहाँ पे है कि बहुत लोग बोलते है कि मेरे प्ले स्टोर में गूगल पे आता ही नहीं है तो देखिए भाइया यह चीज ऐसा है कि मैंने उस पर भी वीडियो बनाया है वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा यहाँ पर भी थोड़ी से बता दे कि देखिए होता क्या है कि आपका जो है प्ले स्टोर में कंट्री जो है सेलेक्ट इंडिया रहना चाहिए तभी यह आएगा जिसे मेरा यहाँ पे है ठीक है देखिए एक चीज़ और का ख्याल रखना होगा कि आपका सीम कार्ड यानि कि जो सीम कार्ड आपके बैंक से जुड़ा हुआ है वो सीम कार्ड इसी मोबाइल में होना चाहिए ठीक है तो चलिए हम यहाँ पर ओपें कर लेता है open करने के बाद यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको country select करने के लिए बोला जाएगा तो आप select करेंगे इंडिया ठीक है उसके बाद यहाँ पर नीचे continue continue करने के बाद यहाँ पर mobile number verify करेंगे यानि कि जो mobile number आपके पास है वही mobile number यहाँ पर डालना होगा तो चलिए हम यहाँ पर mobile number डाल लेते हैं mobile number में ने डाल लिया, यह SIM card इसी mobile में लगा हुआ है यही मेरा SIM, जो है, यही मतलब number मेरा bank से भी जुड़ा हुआ तो यह number डाल दिया, उसके बाद continue कर देंगे उसके बाद यहाँ पर कुछ term and condition है यहाँ पर आपका आजाएगा account, वो यहाँ पर रहने देंगे उसके बाद accept and continue, उसके बाद यहाँ पर एक verification code यानी OTP आएगा जो number आप यहाँ पर डालेंगे, वो auto read कर लेगा देखें, SIM इसी में लगा हो रहेगा ना तो auto read कर लेगा तो जैसा कि देख पार State Bank of India और Punjab National Bank दोनों आ गया तो हम किसी एक को verify कर लेते हैं तो मेरा State Bank of India है, हम इसको select किया उसके बाद activate my account का option है, इसको click करते हैं उसके बाद कुछ permission मांगा जाएगा, आपको करना होगा allow ठीक है, चलिए हम allow कर देते हैं अब यहाँ पर देखिए सबसे important चीज़, अब यह जो number आपको यहाँ पर show हुआ यह number SIM 1 में लगा हुआ है, SIM 2 में लगा हुआ कभी-कभी यह चीज़े mobile की वज़ा से भी होता है कि message verify नहीं होता देखिए यहाँ पर 2 SIM लगा हुआ, इसलिए भी confusion होता है mobile को तो क्या करना है आपको जो आपका SIM है, बहतर यह होगा कि आप single SIM लगा की use करिए, ठीक है तो देखिए SIM 2 में मेरा ATL बता रहा है, तो मैंने उसको select किया, उसके बाद यहाँ पर continue कर देंगे ठीक है, उसके बाद फिर कुछ permission मागेगा, आप एलाउ कर दीजिएगा log करने के बाद यहाँ पर SMS send करेगा, यही जो है important है, यहाँ पर SMS send होता है और verify किया जाता है, यही बहुत लोगों का नहीं हो रहा है, देखिए मेरा यहाँ पर live में आपको दिखा रहा हूँ कि verify भी हुआ और देखिए approve भी हो गया और UPI ID जो है, अब यहाँ पर add करने के बोल यह बोल रहा है तो guys यहाँ पर क्या है कि मेरा Airtail का SIM है, ठीक है, Airtail के SIM में देख सकते हैं, Google पे bank activated देख सकते हैं न, आपके सामने ही मैंने दिखाया कि यहाँ पर मैंने जो है registration, देखिए message भी आ गया Google Pay की तरफ से तो जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पर, live आपको मैंने दिखाया कि bank verify भी हो रहा है, मेरा OTP भी आया और bank जो है verify भी हुआ, आपके सामने यहाँ पर हम दिखा रहे हैं, ठीक है बहुत लोग comment कर रहे थे कि मेरा जो bank verification fail बता रहा है, तो भाईया ऐसा करना है आपको, कि देखिए मेरा जो है Airtel का seem है, उसमें मेरा जो balance है 200 रुपया से जादा है, और monthly SMS pack वगएरा जो रहता है monthly pack वो भी डाला हुआ है, ठीक है तो आप जैसा कि देख पार है, मैंने यहाँ पर कर लिया, मेरा Airtel का seem है, अब यहाँ पर बोल रहा है कि आप UPI set करें अपने number को, यह number यह दूसरा चीज़ है, मतलब आपके mobile number पर ही direct पैसा आपके SBI में चला जाएगा, कोई भी अगर आपका mobile number किसी भी UPI में डालेगा, तो आपके direct इसमें आ जाएगा, मतलब यह बोला जा रहा है हमको, तो हम बात में करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अब यहाँ पर देखिए क्या बोल रहा है, कि secure your app, हम बात में यह भी करेंगे, यह आप को pin लगाने बोल रहा है, हम यह चीज़ भी बात में कर ल है, यह वाला activate नहीं किया, आपके सामने भी सारा चीज़ मैंने किया, तो इस तरह से आप bank को verify भी कर सकते हैं, आपका SIM card verify भी हो जागा, आपका SIM card से message जाके आपका bank भी add हो जागा, मैंने live यहाँ पर दिखाया, आपको लगता है कि हम कहीं इंडिया में तो नहीं है, मगर य STC, JNK से सब यहाँ पर लिखा रहा, मतलब हम कहाँ पर हैं भी, हम यहाँ पर सौधिय अरब में मौझूद हैं, और सौधिय अरब्या से ही मैंने ये वीडियो बनाया, आप जैसा कि यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो इस तरह से आप Google Pay को verify कर सकते हैं, बहुत से लोग आपको पसंद आया होगा, वीडियो अच्छा लगत एक लाइक जरूर करियेगा, थेंक यू